तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं आपका क्रिप्टो दोस्त और आज हम B2 network के पार्ट फोर के टास्क को कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो, हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो लेयर बैंक के टास्क लाइव हो चुके हैं। ऊपर के सारे टास्क हमने कंप्लीट किए हैं। तो लेयर बैंक में हमने 50-50 पॉइंट्स ईच आएंगे। अगर आप B2 network पे न्यू हो तो आपको नीचे लिंक मिल जाएगी और आपको सारी वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएगी कि आपको ये 80 पॉइंट्स, ये 100 पॉइंट्स कैसे करने और यहाँ के 150 पॉइंट्स कैसे ग्लो स्वैप के कंप्लीट करने हैं। तो आज हम लेयर बैंक के 100 पॉइंट्स को क्लेम करेंगे। तो इसमें हमें सप्लाई BTC USDC करना है और बोरो USDC या BTC करना है। तो इन टास्क को हम कैसे कंप्लीट करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा और इसकी एक ट्रिक भी शेयर करूंगा जिसमें आपको सिर्फ एक ही टास्क करना पड़ेगा और आपके सारे टास्क इसमें कंप्लीट हो जाएंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। मेक श्योर आप आपके Testnet बैलेंस पे आएंगे। यहाँ पे आपको सेटिंग में जाके नेटवर्क में आपको Testnet सिलेक्ट करना है। तो ये हो जाने के बाद आपको थोड़े फंड्स भी लगेंगे, उसकी सारी डिटेल्स मैंने पिछले वीडियो में आपको बताई है। तो जैसे लेयर बैंक आएगा, हमें यहाँ पे अपना मेटामास्क कनेक्ट करना है जो हमने B2 testnet ऐड किया था। अभी मैं आर्बिट्रम 1 पे था तो ये ऑटोमेटिकली B2 testnet पे स्विच हो रहा है। तो हम अभी स्विच नेटवर्क करेंगे। नेटवर्क स्विच करने के बाद फिर से एक बार वॉलेट कनेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और अकाउंट को कनेक्ट कर देंगे। तो अभी देख रहे हो वॉलेट में बैलेंस थोड़ा है। अगर आपके पास बैलेंस नहीं रहेगा तो आप क्या करेंगे, आप अपने मेटामास्क के एड्रेस को कॉपी करेंगे और आप इस वेबसाइट पे आएंगे। इसकी लिंक नीचे मिल जाएगी। ये B2 testnet का Faucet है। यहाँ पे आप एड्रेस को पेस्ट करेंगे और क्लेम करेंगे तो आपके मेटामास्क में B2 testnet के टोकन्स आ जाएंगे जो गैस फीस के लिए यूज़ हो जाएंगे। तो ये हो जाने के बाद फिर से लेयर बैंक की वेबसाइट पे जाएंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। हमें सप्लाई BTC USDC करना है और हमें बोरो भी करना है। तो मैं आपको एक ट्रिक शेयर करूंगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें कुछ टोकन को रिक्वेस्ट करना है। जो BTC की मैंने आपको बताई वो ही है। यहाँ से आप उस लिंक पे जा सकते हो और US यहाँ पे आप इस लिंक पे जाके जो मैंने प्रोसेस बताया था आप उसे फॉलो कर सकते हो। USDC के लिए हम रिक्वेस्ट टोकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें वही गैस फीस यूज़ होती है तो इसको कंफर्म करेंगे। तो सबसे पहले BTC आप करिएगा, उसके बाद आप USDC को क्लेम कीजिएगा। तो 1000 USDC अभी हमारे अकाउंट में आ चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे और यहाँ पे BTC को क्लिक करेंगे।
और इसमें हम कुछ टोकन सप्लाई करेंगे। तो अभी यहाँ पे मैं 0.001 डाल के अवेलेबल एज कोलेट्रल को टिक कर दूंगा। आपको यहाँ पे बस एक बार क्लिक करना है, ट्रांजैक्शन फीस पे करनी है। तो जैसे ही सक्सेसफुल हो जाएगा ये ऑटोमेटिकली येलो हो जाएगा और ये करना ज़रूरी है। फिर हमें यहाँ पे सप्लाई पे क्लिक करना है। सप्लाई पे क्लिक करके गैस फीस को येस कर देंगे। तो अभी हमने यहाँ पे सप्लाई कर दी है। अभी हम बोरो पे जाएंगे और सेफ मैक्स पे क्लिक करके पीछे वाले डिजिट्स को हटाएंगे और यहाँ पे एक अमाउंट को हम बोरो करेंगे। ये भी सक्सेसफुल हो चुका है। तो अभी हम जाएंगे अपने B2 network के पेज पे और यहाँ पे रिफ्रेश के बटन पे जो स्टार्ट के बाजू में उसको क्लिक करेंगे। तो अभी आप देख रहे हो 50 पॉइंट्स ईच अभी हमारे अकाउंट में आ चुके हैं और ये टास्क यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। तो मैंने एक ही ट्रांजैक्शन में आपको दो चीज़ें कैसे कंप्लीट करती है वो भी बताया। इस, इसी तरह का अल्फ़ा और ट्रिक्स मैं आपको मेरे चैनल पे देता रहता हूँ। तो आप मेक श्योर मेरे कॉइन ट्यूब हिंदी और कॉइन ट्यूब इंग्लिश चैनल को ज़रूर फॉलो करिएगा, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगी। अभी हम 300 से ज़्यादा सब्सक्राइबर की कम्युनिटी है, हम धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा बड़ा माइलस्टोन अचीव कर रहे हैं। और मेक श्योर आप मेरे कॉइन ट्यूब airdrop चैनल को भी फॉलो करेंगे टेलीग्राम के ऊपर। यहाँ पे मैं सबसे पहले सारी लेटेस्ट अपडेट डालता हूँ, जैसे मैंने आज डाला था स्टार्कनेट के airdrop चेकर लाइव हो चुके हैं। और ऐसे ही मैं जेड के ट्वेंटी फोर के बैजेस और सारी अपडेट यहाँ पे डालता हूँ। तो उस और ये कम्प्लीटली फ्री है। तो यही था आज के वीडियो में। प्लीज़ मेक श्योर मेरे चैनल को फॉलो सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.